Good morning everyone, welcome back to our channel VloggaRHTDM. तो आज हो गया संडे, वीकेंड का सेकेंड डे। एक्चुअली मेरे लिए इस बार ना एक्सटेंडेड वीकेंड है क्योंकि मंडे भी मेरा छुट्टी है फोर्थ जुलाई का। आ, हम लोग को रहता है नेचुरली क्योंकि हम लोग यू एस शिफ्ट करते हैं ना, तो इसलिए हम लोग को यू एस हॉलीडेज सारा मिलता है, इंडियन हॉलीडेज मेरे को नहीं मिलता है। तो इसलिए कल मेरा हॉलीडे है और अभी मैं जैसे बोला मैं फिर आज संडे से आज के व्लॉग को स्टार्ट कर रही हूँ। तो चलिए व्लॉग को स्टार्ट करते हैं और आज के दिन में क्या क्या एक्साइटिंग करते हैं वो भी शेयर करते हैं। तो जैसा कि मैं आप लोगों को दिखाई कि ब्रेकफास्ट का प्रिपरेशन हो चुका था पूरी का, तो मम्मी अभी पूरी बना रही है। अभी मैं पूरी निकालूंगी। इतना अच्छा फुलको फुलको पूरी हो रहा है पूरा, वो वहाँ पे रेडी है ऑलमोस्ट। और मैंने छोला भी बना दिया है, छोला भी देख के अच्छा ही लग रहा है, टेस्टी। तो अभी डिसाइड ये हुआ है कि मटन बनेगा और मटन के लिए मैंने जैसे आपको दिखाया ये वाला, इसको क्या हंडी शायद बोलते हैं, ये हंडी जो हो लेके आया है। तो उनको आज मैंने वो आज खुद से मटन बनाएगा, तो वो मटन बनाएगा तो मम्मी और वो मटन खाएगा। मम्मी भी थोड़ा मोड़ा खा लेती है, लेकिन मैं मटन एकदम नहीं खाती हूँ, तो इसलिए मैं सोची हूँ छोला जो बना है उसी से मैं थोड़ा चावल खा लूँगी। मैं चिकन और नहीं बनाऊँगी, चिकन वो लाया है बट मैं नहीं बनाऊँगी क्योंकि अभी मन नहीं कर रहा और खाने का। फिर अभी खाएंगे, ब्रेकफास्ट करेंगे, उसके बाद ऐसे ही लंच करने का उतना मन नहीं होता है मेरा। मतलब अभी पूरी खाएंगे ना तो पूरी से ना थोड़ा हैवी हो जाता है वो ब्रेकफास्ट, तो इसीलिए मैं सोची जो छोला बचेगा उसी से मैं थोड़ा सा चावल खा लूँगी, बस मेरा लंच सॉर्टेड। डिनर का देखा जाएगा फिर क्या करेंगे, फिलहाल के लिए यही प्लान है। तो मटन वो कैसे बनाता है वो तो मैं आज आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी। उससे पहले ब्रेकफास्ट कर लेते हैं क्योंकि मम्मी ने ना आज पूरी जो बनाया है ना वो थोड़ा यूनिक पूरी बनाया है, इसमें सूजी डाला हुआ है मैदा के साथ, है ना। हाँ, थोड़ा मसाला पूरी टाइप है ये, ऐसे ऐसे दिखाई दे, रुको मैं दिखाती हूँ।
मसला पे।
ये ऐसे इसमें ना कुछ थोड़ा मसाला, धनिया पत्ता ये सब दिया हुआ है और सूजी और मैदा मिक्स करके दिया हुआ है, बनाया गया है। तो ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है, मैं फर्स्ट टाइम खाऊंगी तो खा के बोलते हैं कैसा हुआ है। तो चलिए जल्दी से ब्रेकफास्ट कर लेते हैं। मटन अभी बनना शुरू हो चुका है। मैं थोड़ा उधर मम्मी के पास थी क्योंकि मम्मी का थोड़ा तबीयत ख़राब हो गया। इधर हम लोग का मटन का प्रोसेस भी थोड़ा थोड़ा लेट चल रहा है। तो इधर क्या हो रहा है, प्याज चॉप हो गया।
ये यहाँ पे प्याज है। प्याज मैंने ऐसे नॉर्मली जब चॉप हुआ था तो प्याज ऐसा था, बट जब आप मटन में you know हांडी में डालते हो मटन में, सो प्याज आपको मेक श्योर करना पड़ता है कि प्याज को आप you know एकदम पूरा अलग अलग करके डालो। इससे क्या होता है, अगर वो चॉप रहेगा ना तो वो मटन के अंदर ही you know लगा रहेगा, बट अगर इसको हम ऐसे पूरा का पूरा अलग अलग करके डाल देंगे तो ये मिक्स जब होता है मटन में तो पूरा अच्छे से मिक्स कर पाएंगे हम लोग। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको को ध्यान रखना पड़ेगा मटन हांडी बनाने के टाइम। और दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ जो रहता है, जब आप ये हांडी लेके आते हो तो you know जैसे हाँ, बहुत लोग का हैबिट होता है कि चलो थोड़ा साफ़ कर लेते हैं, तो साफ़ करते टाइम इसमें कोई डिटर्जेंट यूज़ मत करो आप लोग, जस्ट नॉर्मल पानी से वॉश कर लो, या फिर जस्ट एक बार you know खंगाल के अगर निकाल दोगे that is okay. ज़्यादा डिटर्जेंट और ये सब करने पे वो अर्दन पॉट का जो एक फ्रेगरेंस होता है, एक स्मेल होता है, वो चला जाएगा। यहाँ पे मैंने तेल गर्म करने के लिए रखा हुआ है पूरा एकदम, आप देख सकते हो हीटेड तेल चाहिए होगा handimutton के लिए, क्योंकि ये जब तेल मटन में डलेगा तो ये पूरा का पूरा गर्म होना चाहिए, एकदम भी ठंडा इसको यूज़ नहीं कर सकते हो आप।
और किचन पूरा मेस कर दिए हो।
अरे वो तो थोड़ा बहुत होता ही है।
ये देखो इधर में ऐसा हालत है, हर एक कोई जगह जगह पे नहीं है चीज़। इधर ऐसा हालत है, इधर ये ऐसे पड़ा हुआ है, ये कपड़ा, ये तो सब मुझे फिर बाद में सही करना पड़ेगा। तेल इधर पड़ा हुआ है ऐसे, तेल को हटाना पड़ेगा।
हाँ, सो अभी फ़िलहाल इसके अंदर मैं क्या क्या डालूंगा वो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे सबसे पहले जाएगा एक गोटा लहसुन। वैसे तो नॉर्मली दो लहसुन डालते हैं, बट मैं एक ही लहसुन डाल रहा हूँ। ये है सूखी मिर्च लाल वाली, तो ये तीन सूखी मिर्च मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे। इसके साथ साथ आ, दो इलायची,
दो इलायची से हो जाएगा।
हाँ फिलहाल मैंने दो डाला है क्योंकि यहाँ पे लौंग है, चार लौंग, ये तीन एक चार लौंग। ये तेज पत्ता है, तो तेज पत्ता को हम लोग को थोड़ा क्रश करके यहाँ पे डालना पड़ेगा। गोटा तेज पत्ता हम लोग इसमें नहीं डाल सकते, थोड़ा क्रश करके मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। इसके साथ साथ है हमारे पास यहाँ पे बड़ी इलायची, सो दो बड़ी इलायची मैं ले रहा हूँ इसके लिए। अब टाइम है इसमें मसाले मिलाने का। सो, यहाँ पे आ, मैंने थोड़ा गरम तेल करके जो रखा था मैंने बताया, वो तेल मैंने डाल दिया है। और धनिया पाउडर मैंने डाला है यहाँ पे, जीरा पाउडर है यहाँ पे, ये है कश्मीरी रेड चिली पाउडर। और फिलहाल अभी मैं जा रहा हूँ इसे मिक्स करने। और इसके साथ साथ मेरे पास you know गोल मिर्च गोटा नहीं था फिलहाल, या फिर कहीं किचन में रखा हुआ है मुझे पता नहीं है। सो, उसके लिए मैंने गोल मिर्च की पाउडर जो होता है ब्लैक पेपर पाउडर, उसका यूज़ किया हुआ है, तो वो भी इसके अंदर ही है। अब इसको मिक्स करके फिर हम लोग इसमें मटन को डालने वाले हैं। सो बेटर वे है, तेल थोड़ा गर्म है, बेटर वे इसको आप हाथ से ही मिक्स करो, जितना हाथ से ये मिक्स होगा उतना ज़्यादा अच्छा है ये। जब सब कुछ मिक्स हो जाए तब टाइम आएगा मटन को अंदर डालने का। सो, यहाँ पे ये मिक्सचर में मैंने अभी डाला है नमक, मैं नमक डालना भूल गया था। और एक और चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो भूल गया था, वो है अदरक लहसुन का पेस्ट। सो, यहाँ पे ना मैंने अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ थोड़ा सा मिर्ची भी पेस्ट कर लिया। नॉर्मली लोग मिर्ची गोटा डालते हैं, बट मैं प्रेफर कर रहा हूँ इसको कि मैं मिर्ची का you know paste करके अदरक लहसुन के साथ वो मैं यहाँ पे डाल दूँ। सो, फिलहाल ये डल चुका है यहाँ पे। एंड इसके साथ यहाँ पे मैंने ये करके, मतलब मैंने नहीं, मिष्टी ने मुझे हेल्प कर दिया, ये सौंफ है। सो, सौंफ का हम लोगों ने थोड़ा सा इसको अच्छे से ग्राइंड या कूट लेना जो भी बोलते हो।
ग्राइंड
सो, ये सौंफ हम लोगों ने ऐसे लिया है, ये है सौंफ। सौंफ हम लोग इसके ऊपर थोड़ा स्प्रिंकल कर रहे हैं। इसके साथ अब टाइम है थोड़ा सा इसके अंदर हल्दी पाउडर को देने का। सो, हल्दी पाउडर हम लोग डाल रहे हैं।
ये पड़ा हमारा हल्दी पाउडर। अब मैंने बोला था कि मैंने ब्लैक पेपर पाउडर डाला था, बट वो बहुत ही कम था, तो इसीलिए मुझे अभी ब्लैक पेपर जो you know गोटा जिसे कहते हैं, सो ये है पेपर, सो ब्लैक पेपर मैंने यहाँ पे डाल दिया। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसको मैं वापस से एक बार मिक्स कर लेता हूँ जल्दी से, क्योंकि अदरक लहसुन का पेस्ट अगर इसके अंदर गया है तो थोड़ा मिक्स करना ज़रूरी होता है। सो बेटर है अगर आप इसे कुछ you know चम्मच या इस चीज़ से ना मिला के अपने बेयर हैंड से आप मिलाओ, ये हाथ से मिलाने पे you know मसाला अच्छे से मिक्स हो जाता है। प्याज और मिर्ची जो भी इसके अंदर दिया हुआ है वो अच्छे से you know एक दूसरे से मिक्स होके ये रहेगा यहाँ पे। तो अब टाइम आ गया है हमारा सबसे महत्वपूर्ण काम करने का, वो है मटन डालने का। सो, यहाँ पे है मेरा मटन। सो, ये मैं मटन को यहाँ पे मैंने डाल दिया एंड अब मैं मटन को करने जा रहा हूँ इसके साथ मिक्स। सो, मटन को मिक्स करते टाइम प्लीज़ एक ज़रूर आप ध्यान रखें कि इसको जितना अच्छे से हो सके आप पूरा मिक्स कर दो, ताकि प्याज और मटन पूरा एक दूसरे से मिल जाना चाहिए। नहीं तो फिर हांडी में जब एक बार ये बैठ जाएगा ना तो फिर ये प्रॉब्लम हो जाएगा अगर ये मिक्स नहीं होता है प्रॉपरली, क्योंकि वो हांडी का स्ट्रक्चर जैसा रहता है ना, वो एक बार गिर जाए तो वैसे का वैसे ही रहेगा। सो, यहाँ पे है हमारा ब्रश और मैंने हांडी के अंदर डाल दिया है थोड़ा सा घी। और घी डालने का रीज़न मैं आपको बता रहा हूँ, जब हांडी में मैं तेल भी डाल सकता था बट घी डालना अच्छा रहता है क्योंकि तेल ऑलरेडी मैंने मटन में डाला हुआ है। घी मैंने डाल दिया है यहाँ पे। अब घी डालना is good क्योंकि जब आग पे you know mutton आप चढ़ा रहे हो तो वो पकड़ नहीं ले, इसीलिए मैंने घी डाल के अब यहाँ पे ग्रीसिंग कर दिया है पूरे हांडी का। अब टाइम है मटन डालने का। सो, अब मैं जा रहा हूँ मटन को अंदर डालने हांडी में। सो, ये है हमारा मटन और ये अभी जाएगा हांडी के अंदर। बहुत अच्छे से इसे प्लेस करना पड़ेगा। तो मैं अभी फ़िलहाल ऐसे नॉर्मल डाल दे रहा हूँ, बट इसके बाद मैं इसको प्लेस करूँगा। इसके बाद टाइम है इसको गैस पे चढ़ाने का। सो, हमारा मटन हांडी में जो भी इंग्रेडिएंट्स हमने डालना था सब डल चुका है। ये ऊपर आप देख सकते हो आटे से हमने इसे किया है पूरा सील्ड। ये एक्चुअली मैं बोल रहा हूँ बट मिष्टी ने ये सब बना के मुझे बहुत हेल्प किया है। सो, ये सील्ड हो चुका है। अब ये सीधा मैं डालूंगा गैस के ऊपर ताकि एक से डेढ़ घंटे के अंदर ये मटन हो जाए, एकदम लो फ्लेम पे, बहुत भी लो नहीं बट हाँ लो फ्लेम पे। So
Low to medium.
Low to medium था क्या? अच्छा हाँ सॉरी, लो टू मीडियम। तो चलो इसको अब डालते हैं फ्लेम पे क्योंकि अब बहुत लेट हो गया और मुझे भूख भी लगा है। सो, मटन बन चुका है फिलहाल और आ, मटन के ऊपर हम लोगों ने जो डो का एक लेयर दिया था वो काट के हम मैंने जस्ट थोड़ा सा देखा तो बहुत अच्छा लग रहा था। मैं आपको दिखाने वाला हूँ मटन का फाइनल लुक। उसके बाद हम लोग बैठेंगे यहाँ पे लंच टेबल पे।
सो ये है handimutton, आ, इसे हम चंपारण मटन या चंपारण मीट भी कह सकते हैं। सो, ये प्रिपेयर हो चुका है अभी और ये हांडी को हम लोगों ने अनपैक कर दिया था जैसे कि मैंने बताया। अंदर से बहुत ही अच्छा पूरे एकदम you know माटी वाला फ्लेवर का स्मेल आ रहा है। और हम लोगों ने इसे अभी फ़िलहाल you know कटोरी में सर्व करने जा रहे हैं हम। तो अभी कटोरी में जो लुक आया है that is stupendous, बहुत अच्छा। हाँ हाँ हाँ, ग्रेवी अच्छा हुआ है ना, रेड रेड पूरा एकदम। मुझे पहले क्या लगा था पता है, वो अंदर ना वो रेड ग्रेवी नहीं होगा, बट ये पूरा प्याज ना गल गया। मैंने जो प्याज को मिक्स करके रखा हुआ था ना, जैसे मैंने बताया था स्टार्टिंग में, प्याज को अगर आप अलग अलग कर दोगे तो वो क्या होता है, मटन में पूरा मिक्स होके ना वो गल जाता है बहुत जल्दी। तो ये एक टेक्निक मैं फॉलो करता हूँ जब मैं चिकन या कुछ भी बनाता हूँ। सो अभी यहाँ पे पूरा मटन गल चुका है और मैं मतलब मटन ना वहाँ पे है और मैं यहाँ पे हूँ। यहाँ पे वो स्मेल आ रहा है पूरा वो माटी का, मुझे लग रहा है मैं माटी खा रहा हूँ। सो गाइस, मैं आपको दिखाने वाला हूँ फाइनल लुक हमारे लंच टेबल पे, डाइनिंग टेबल पे है, जब हम लोग मटन लेके बैठेंगे। So stay tuned for the mutton वाला। फिलहाल मैं जा ही रहा था लंच करने, तब तक you know माही पीछे से बहुत चिल्लाने लगा, तो मुझे समझ में आया कि ए यहाँ एकदम ऐसे ही चिल्ला रहा था, तो मुझे समझ में आया अच्छा ऐसे भी चिल्ला रहा था, अच्छा ऐसे भी चिल्ला रहा था, ठीक है खुश। तो मुझे समझ में आया कि you know Mahi video में अभी आया नहीं है। पहले आप बोलो फिर मैं बोलूँगा। बोलो, आओ माही आओ, कम। सो, माही को आज सुबह से मैंने वीडियो में लिया नहीं है, इसलिए माही जैसे देख रहे हैं ना कैमरा ऑन हो रहा है, माही दौड़े दौड़े जा रहा है, बट मैं भूल जा रहा हूँ एकदम कि माही को भी कैमरा में आना है। माही आओ, चलो, wish everyone a very good morning, though it is afternoon. तो सबको गुड मॉर्निंग बोलो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये लो Mahi, say good morning. Clap, how do you clap? Very good. And how do you raise your hand? Very good. ये दो चीज़ you know मैंने सिखाया है माही को, और एक प्रीति यहाँ पे जब आई थी तो उसने हाई फाइव कैसे होता है वो सिखाया था। तो ये दो तीन चीज़ मैं हर रोज़ उसको you know याद कराते रहता हूँ ताकि वो जो सीखा है वो। फाइनली मेरा मटन का लुक पूरा एकदम साइड से एकदम तेल वेल निकल के आ चुका है बाहर, और मैंने सोचा नहीं था कि ये अच्छा होगा। तो मम्मी अभी रिव्यू देगी। কেমন হয়েছে বলো, তুমি তো খেলে।
খুব ভালো হয়েছে, খুব ভালো হয়েছে।
এটা আজকে ওই হান্ডিতে করেছি,
হুম, হান্ডিতে করেছে, খুব ভালো হয়েছে চিকেন মটনটা।
এখন আরও
প্রবীরই বানিয়েছে।
না আমি বানিয়েছি, কিন্তু বনি আমাকে অনেক হেল্প করেছে। মানে मतलब क्या होता है ना कि आ, बनाने का तो चलो ठीक है मैं बना रहा हूँ, मेरे तरीके से बना रहा हूँ, बट वो इंग्रेडिएंट्स का एग्जैक्ट जो मेजरमेंट होता है ना, मैं पूरा अगर अकेले हूँ तो चलो ठीक है मैं बना लेता हूँ, बट अगर मिष्टी साथ में रहती है ना तो मैं थोड़ा लेजी फील करता हूँ, चलो मिष्टी हेल्प कर रही है। सो वो आके ना सारा का सारा वो मसाला डालना, नमक डालना, प्याज काट देना, लहसुन काट देना, ये सब कुछ you know मिष्टी का काम रहता है। सो देखा जाए तो मैं बना रहा हूँ, बट हाँ हम और मिष्टी मिल के बना रहे हैं। लास्ट में भी वो हांडी जब उतारे हम लोग, सो वो सब कुछ मिष्टी ने ही हेल्प किया करने के लिए। सो मम्मी ने तो बोला अच्छा हुआ है, मैं हल्का सा टेस्ट किया था एक पीस मटन, तो बहुत अच्छा लगा था। अभी मैं जा रहा हूँ चावल के साथ खाने, तो पता चलेगा कि चंपारण मीट कैसा हुआ है।
Good evening everyone. तो अभी मैं बना रही हूँ प्याज और दाल का पकौड़ी, मतलब दाल का वो मिक्सचर था। एक्चुअली लास्ट दिन, कल ना परसों बना था ना, दाल का पकौड़ी बना था, तो उसका वो थोड़ा वो लेफ्ट ओवर था, तो उससे मैंने अभी क्या किया, हम लोग भी हम लोग चाय पियेंगे, तो मैंने सोचा वो जो बचा हुआ है उसमें मैंने थोड़ा प्याज काट के डाल दिया है और उसको थोड़ा प्याज का पकौड़ी जैसा भी हो जाएगा दाल के साथ, तो वो अच्छा लगता है बहुत खाने में। तो अभी मैं वही बना रही हूँ। तेल मैंने चढ़ा दिया है गरम के लिए, और ये है मेरा वो मिक्सचर जो दाल वाला था, उसमें मैंने देखो प्याज मैंने ऐसे कट कर लिया है और इसको जस्ट ऐसे मिक्स कर लिया है। मिक्स करके इसको बना लेंगे, मतलब ऐसे ही मैं स्पून से ऐसे करके डाल दूंगी। तो मेरा शाम का स्नैक्स हो गया है रेडी और मैं अभी बैठ गई हूँ चाय लेके। ये है मेरा चाय, ये है मेरा मूढ़ी जो पफ्ड राइस होता है, और ये है मेरा पकौड़ा, एकदम डीप फ्राइड है। हर दिन तो ऐसा नहीं खाते, लेकिन कभी कभी ऐसा खाना बनता है। और आज पूरा बारिश का मौसम है, शाम से पूरा बारिश हो रहा है, इसलिए मेरे को मन और फ्रिज में भी वो पड़ा था, तो मैंने सोचा थोड़ा बना ही लेते हैं, खा लेते हैं। तो अभी है चाय टाइम, तो मैं जल्दी से एंजॉय करती हूँ मेरा चाय टाइम। एक खा के देखो ना कैसा है।
बोलो भाई, आपको क्या बोलना है?
খাও না তো, ও বউ ফেলেছে একটা, খা।
अभी फ़िलहाल हो चला है टाइम साढ़े दस। अभी मैं मम्मी से बात कर रहा था, करीब आधे घंटा फोर्टी फाइव मिनट्स बात करने के बाद अभी फ़िलहाल हम लोग आए हैं किचन में। मैं और मिष्टी वहाँ पे हांडी पे आप देख सकते हो कार्यक्रम चल रहा है, मटन हो रहा है गरम। मेरे लिए वही मटन एंड चावल है, नहीं चावल नहीं रोटी। मैं एक्चुअली बाहर से ना वो फुल्का लेके, यहाँ पे रोटी नहीं मिलता है नॉर्मल रोटी, वो थोड़ा बड़ा साइज़ का रहता है इसलिए उसे फुल्का कहते हैं। सो मैं फुल्का लेके आया एंड ये लोग पता नहीं क्या खा रहे हैं। तो मेरा तो वही है जो दिन का था। और अभी फ़िलहाल हम लोग खा के बैठेंगे स्ट्रेंजर थिंग्स, ओ थोड़ा कैमरा नीचे हो गया था, स्ट्रेंजर थिंग्स टू देखने, नहीं फोर। स्ट्रेंजर थिंग्स कौन सा पार्ट है ये? पार्ट कौन सा स्ट्रेंजर थिंग्स का भी चल रहा है? Four volume, sorry Stranger Things part four volume two. So actually मैं देख चुका हूँ, जो गजब बनाया है, जो गजब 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 का बनाया है, मैं क्या ही बोलूँ कितना गजब बनाया है। मतलब फर्स्ट एपिसोड शायद एक डेढ़ घंटे का है, second episode is almost like two and half hours. तो मैं कल बैठा रात को देखने और मैंने सोचा कि मैं चलो देख लेता हूँ, फिर मुझे लगा चलो ठीक है थोड़ा लेट हो गया तो अब सो जाता है। लेकिन जैसे ही मैं ये सोच रहा था कि अब मैं जाता हूँ सोने, उसी टाइम वहाँ पे आया सस्पेंस और मिष्टी के फ़ोन पे आया है फ़ोन। सो पहले देखते हैं कहाँ से फ़ोन आया है।
आया है मिष्टी के काकी माँ के तरफ से फ़ोन। सो ये देखो काकी माँ, आप जब ये वीडियो देखोगे ये आपका फ़ोन आया और ये मैंने किया फ़ोन को साइलेंट क्योंकि अभी मैं व्लॉग कर रहा हूँ, उसके बाद मैं उठाऊंगा फ़ोन। सो uh, मैं कहाँ था, हाँ, सो uh, वो एपिसोड देखने के बाद you know मेरे से कंट्रोल नहीं हुआ कि यार लास्ट में क्या होगा। सो स्पॉइलर नहीं है बट हाँ ऑब्वियसली अब तक तो नेट पे पता चल ही होगा आप सबको कि इसका एक पार्ट फाइव आने वाला है। So I am waiting like eagerly for part five क्योंकि मतलब गजब बनाया है यार एपिसोड, बहुत अच्छा। दो एपिसोड्स है एंड it is like क्या ही मैं तब तारीफ करे की जा रहा हूँ। सो, अभी मेरा डिनर हुआ है कंप्लीट। मैं आके अभी अपने बेड पे बैठा हूँ और मैं अभी जस्ट ब्लॉग को एडिट करने वाला हूँ। सोच रहा हूँ क्योंकि सुबह तक टाइम मिलता नहीं है, माही उठ जाता है। यही क्या कि गाइज करते हैं आज के ब्लॉग को यही ख़त्म। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट व्यूअर हो तो please do like comment share and subscribe to our channel. Hopefully आपको हमारा ब्लॉग अच्छा लग रहा है और इंटरेस्टिंग लग रहा है। एंड अगर नहीं लग रहा है तो शॉर्ट्स देखो, शॉर्ट्स अच्छा नहीं लगा तो फिर ब्लॉग देखो, एक दो कंटेंट और देखते रहो, डेफिनेटली अच्छा लगेगा। uh, तो ये क्या कि अपने आसपास के लोगों का ख्याल रखें, अपना ख्याल रखें, मुस्कुराएं, हंसते रहे and subscribe to the channel. Take care, bye bye.